And welcome you all at Sahchar current affairs, an initiative of BPSC concept वाला। आज करेंगे हम आज का current affair. Let's start the today's current affairs. पहला क्वेश्चन हमारे पास है, who won the title of wildlife photographer of the year 2024? तो आपके पास इसका करेक्ट आंसर है नीमा सरीखानी। ठीक है, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। इन्होंने तीन दिन की मेहनत के बाद एक फ़ोटो खींची जिसकी वजह से उनको ये अवार्ड दिया गया है। यहाँ पे देखेंगे ये है वो इमेज जिनकी वजह से इनको ये अवार्ड मिला है। एक पोलर बियर है जो बर्फ़ के ऊपर लेटा हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीमा सरीखानी, इनको ये अवार्ड दिया गया है इनकी तीन दिन की सर्च के बाद पोलर बियर की इमेज के लिए। ये जो सर्च है इनकी, ये नॉर्वेजियन आइलैंड की है। एग्जैक्ट डिटेल जो है इन्होंने नहीं दी है, लोकेशन की इन्होंने फोटो कहाँ पे क्लिक करी थी, तो जरा से फैक्ट है, ध्यान रखिएगा। चीज़ें हैं हिंदी में। अगला question, after whom was the name of Saurashtra cricket stadium changed? तो किसके नाम पे स्टेडियम का नाम अब रखने के लिए तैयारी चल रही है? तो आपके पास करेक्ट आंसर है निरंजन शाह। ठीक है, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। पहले इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रोल, अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इस मैदान में, तो इनके ही नाम पे इस मैदान का नाम रखने की तैयारी हो रही है अब। ठीक है, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे देखेंगे सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन ने अनाउंस किया है कि वो इस होम ग्राउंड का जो है नाम चेंज करके निरंजन शाह स्टेडियम रखेंगे और इसकी जो लोकेशन है ये है आपकी राजकोट, राजकोट खंडेरी के अंदर। ठीक है, यहाँ पे देख, देख लीजिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो हमारे पास अहमदाबाद में है, ये इंडिया का लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम है। इसके अलावा जयपुर का सेकंड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम जो है वो भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये भी हमें जल्दी ही मिल जाएगा। कुछ हाल ही में जो नाम चेंज हुए हैं उसमें आपका अयोध्या रेलवे स्टेशन को अयोध्या धाम कर दिया गया है। ठीक है, और अयोध्या एयरपोर्ट बन गया है महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, who was reappointed as the president of El Salvador? तो आंसर है आपके पास नायब बुकेले। ओके, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाता है, ध्यान रखें। यहाँ पे इनके बारे में देखिए, ये है आपके अल सल्वाडोर की सिचुएशन। होंडुरस, ग्वाटेमाला और आपका निकारागुआ से घिरा हुआ ये देश है पैसिफिक ओशन के किनारे पर। कैपिटल की बात करें तो है इसकी कैपिटल सैन सल्वाडोर। प्रेसिडेंट हमने देख ही लिए हैं नायब बुकेले। करेंसी की बात करें तो है बिटकॉइन, यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर, तो डॉलर यहाँ पे चलता है। पॉपुलेशन इसकी तिरसठ लाख के लगभग है और वर्ल्ड बैंक का सदस्य बना है 2021 में। ऑफिशियल लैंग्वेज है यहाँ की स्पेनिश। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है where was sea survival centre inaugurated by PM Narendra Modi? तो सी सर्वाइवल सेंटर का इनॉग्रेशन किया गया है गोवा के अंदर। ठीक है, अभी आपका करेक्ट आंसर है। यहाँ पे देखिए मरीन सर्वाइवल सेंटर है ये, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसको इनॉग्रेट किया है। कहाँ पे किया है? गोवा के अंदर किया है, ध्यान रखिए। यहाँ पे जो मरीन रेस्क्यू ऑपरेशंस होते हैं उनको रेस्क्यू देने का, उनको सर्विस देने का काम यहाँ पे किया जाएगा। कंट्री का पहला hi tech sports rescue centre जो है वो आपका मध्य प्रदेश की ग्वालियर में है। ठीक है, ये नाम है ग्वालियर, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आपका देश का पहला hi tech, first hi tech sports rescue centre यहाँ पर है। और ये वाला आपके लिए है मरीन रेस्क्यू सेंटर्स के लिए, मरीन रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए।
नेक्स्ट यहाँ पे चीज़ें हैं हिंदी में। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, what is the theme of national science day 2024? Correct answer आपके पास है इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी फॉर विकसित भारत। ठीक है, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। यहाँ पे देखिए डॉक्टर जितेंद्र शाह हैं, ये मिनिस्टर हैं हमारे state of atomic energy and space के। इन्होंने इस थीम को अनवील किया है, यानी कि कौन सा डे हमने मनाया अभी, नेशनल साइंस डे 2024। तो 28 फरवरी को इसको हम सेलिब्रेट करते हैं। National science day is observed annually on February 28 और यहाँ पे रमन जी की फोटो लगी हुई है, तो इन्हीं को सम्मान देने के लिए इस डे को हम सेलिब्रेट करते हैं। C V Raman was awarded the Nobel prize in 1930। किसके लिए दिया गया था इनको? इन्होंने डिस्कवरी करी थी रमन इफेक्ट की। ओके, यहाँ पे चीज़ें हैं हिंदी में। अगला क्वेश्चन है, who publish the electricity 2024 report recently? Correct answer आपके पास है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, यानी कि आई ई ए। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। ध्यान रखिए इसी ने ये रिपोर्ट जारी करी है आपकी इलेक्ट्रिसिटी 2024 रिपोर्ट। इसके हिसाब से हम देखें तो 2026 तक ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड अभी के मुकाबले में डबल हो जाएगी। ठीक है, इसके लिए काफ़ी ज़्यादा हमारे को इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कैपेसिटी पे ध्यान देना पड़ेगा। क्लीन एनर्जी की बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट रोल है जो क्रूशियल रोल प्ले कर सकती है इस चीज़ के अंदर। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि 2025 तक जो हमारी एडिशनल एनर्जी है, जिसको हम क्लीन एनर्जी के रूप में देख रहे हैं, जैसे सोलर हो गया, विंड हो गया, थर्मल हो गया, तो इन इससे जो हम ना अपना केवल सिर्फ 1/3 ही पूरा कर पाएंगे। तो अभी भी हम लोग बहुत पीछे हैं। डिमांड देखते हैं कि हिसाब से बढ़ती है और किस हिसाब से इसको टैकल किया जाएगा। ओके, यहाँ पे है चीज़ें हिंदी में। यहाँ पे आई ई ए के बारे में देख लो, इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था नवंबर 74 में, अब से उनचास साल पहले। ये एक ऑटोनॉमस इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस के अंदर है। मेंबरशिप की बात करें तो 31 देश इस लिस्ट में शामिल हैं। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इसके फतेह बिरोल और डेप्यूटी एग्जीक्यूटिव इतना खैर मैटर नहीं करता, बस ध्यान रखिएगा ये एक ऑटोनॉमस इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, प्रसिद्ध लेखक फारूक नास्की का निधन हो गया है, उन्हें किस वर्ष साहित्य अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? करेक्ट आंसर आपके पास है 1995। ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है। इसी ईयर इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था कश्मीरी लैंग्वेज के संरक्षण के लिए। यहाँ पे देखिए फारिक, फारूक नस्की का निधन हो गया है। इनका संबंध कहाँ से है? कश्मीर से है और ये राइटर हैं। तो बस आपको इतना मेन याद रखना है क्योंकि किसी की डेथ होती है तो यही पूछा जाता है कि उनका संबंध किस प्रोफेशन से है, तो ये राइटर हैं। फिलहाल हम ये देख लेते हैं, इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था 1995 में नरहत्युन कजल वनस के लिए। तो ये इनका एक उसी लैंग्वेज में लिखा हुआ एक पोएम है। तो नस्की का जो कंट्रीब्यूशन है वो कश्मीरी लिटरेचर को एक तरह से सर संरक्षण देने के लिए और उसको बढ़ावा देने के लिए है। ओके, ये चीज़ें हैं हिंदी में।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, what is the length of the Indo Myanmar border on which the Indian government is planning to fence it? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास है ए, सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर का जो एक तरह से एरिया है वो हमारा टच होता है एक दूसरे के देश के साथ, ठीक है। भारत म्यांमार की सीमा है हमारी सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर की। यहाँ पे देखिए हमारे होम मिनिस्टर और कोऑपरेटिव मिनिस्टर भी यही हैं। अमित शाह ने अभी हाल ही में डिसाइड किया है कि वो इंडो म्यांमार बॉर्डर पे एक तरह से फेंस लगाएंगे, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि इससे सिक्योरिटी और सर्विलांस में मदद मिलेगी। इंडो म्यांमार बॉर्डर की बात करें तो सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर का एरिया है जो टच होता है हमारी सीमाओं के बीच में, और जो इससे है हमारी नेशनल सिक्योरिटी को फ़ायदा मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा, ये है आपका कश्मीर, और कश्मीर कह रहा हूँ, नॉर्थ ईस्ट का आपका मैप, ऊपर आपका अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। इसको इस तरह से रट भी लेना, बहुत सारे क्वेश्चन आपके ऐसे ही में हो जाएंगे फ्री फ्री में, ठीक है। तो ध्यान रखो, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, इसको रट लो, ठीक है। नॉर्थ टू साउथ इस तरह से रट लो तो आपको एक तरह से सेवन सिस्टर्स भी याद हो जाएंगे। इसके ये वाला एरिया जो है ये आपका असम हो गया, इधर आपका मेघालय हो जाएगा, तो ध्यान रखना, इधर सॉरी यहाँ पे मेघालय हो जाएगा, ठीक है। तो चीज़ें ऐसे देख सकते हो आप। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे हम ये चीज़ें हैं हिंदी में, और बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी हमारी सीमा लगती है, तो बांग्लादेश के साथ सीमा लगती है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर लगभग समथिंग। इसके बाद नंबर आता है चाइना का, पाकिस्तान के साथ तैंतीस तेईस, तो ये थर्ड लार्जेस्ट है। नेपाल के साथ सत्रह सौ इक्यावन, म्यांमार के साथ सोलह सौ तिरालीस, भूटान के साथ सिक्स नाइन नाइन, अफगानिस्तान के साथ वन ज़ीरो सिक्स। देखिए जो एग्जामिनर है वो भी न्यूज़ पर पढ़ता होगा, तो अब यहाँ से आपका क्वेश्चन बनने का चांस बन जाता है आने वाले एग्जाम्स में, क्योंकि ये फेंस वाली न्यूज़ बहुत बड़ी हो जाती है। पूरे बॉर्डर पे फेंसिंग करना इज़ अ बिग टास्क, तो सरकार ने निर्णय लिया है तो ये काम किए भी जाएंगे। फिलहाल हमारे को ध्यान रखना है कि क्वेश्चन क्या बन सकता है, तो क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। मैंने आपको सारे हमारे जो पड़ोसी देश हैं उनकी बता दी है कौन सी लेंथ कितनी लगती है, तो ये डेटा आप यहाँ से देख सकते हो। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which space agency has recently identified a potential super earth T O I seven one five B? तो करेक्ट आंसर आपके पास नासा है, ठीक है। नासा ने इसकी खोज करी है। ये जो आपके सामने लिखा हुआ है ना super earth T O I seven fifteen B, ये इस जो उन्होंने ये खोजा है ग्रह को, इसका ये नाम है, तो इन्होंने ही नाम दिया है ये वाला, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, नासा ने खोजा है, नासा ने डिस्कवर किया है हैबिटेबल सुपर अर्थ, ये इसकी इमेज यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। सुपर अर्थ की इन्होंने खोज करी है, इसकी डिस्टेंस है यहाँ से वन थर्टी सेवन लाइट ईयर्स। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो अर्थ है ये हैबिटेबल जोन है एक सौ एक सौ सैंतीस लाइट ईयर अवे पृथ्वी से। T O I seven fifteen B ये एक रेडिश स्टार का चक्कर लगा रहा है हाल ही में, छोटा सा स्टार है, ठीक है। जैसे हमारा सूर्य स्टार है वैसे यहाँ पे एक रेडिश स्टार है, उसका ये चक्कर लगाता है। इसका जो आ, ये प्लेनेट है ये पृथ्वी से डेढ़ गुना चौड़ा है, तो ये फैक्ट ध्यान रखिएगा, डेढ़ गुना चौड़ा है। और बस यही है, तो मेन चीज़ें हैं। और 19 दिन में इसका एक साल पूरा हो जाता है। नॉर्मल बेसिक सी चीज़ें थी, आएगा कुछ नहीं। T O I seven fifteen B हाल ही में चर्चा में रहा, ये क्या है? तो ये सुपर अर्थ है, नासा द्वारा खोजा गया एक ग्रह और ये हैबिटेबल है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे चीज़ें हैं हिंदी में। अगला क्वेश्चन है, सर्वाइकल कैंसर से बचाव के लिए कितने साल तक की लड़कियों को सर्वाइकल कैंसर का टीका मुफ्त में दिया जाएगा? करेक्ट आंसर आपके पास है बी, 9 से 14 वर्ष की बच्चियों को ये इंजेक्शन फ्री में दिया जाएगा। बजट में इस घोषणा को किया गया है, जो हमारा एंट्री बजट अभी आया था, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट ने ये एनकरेज करा है वैक्सीनेशन को गर्ल्स के लिए, 9 से 14 साल की बच्चियों को सर्वाइकल कैंसर का टीका फ्री में दिया जाएगा। वैक्सीन जो है ये एडमिनिस्टर्ड की जाएगी अंडर मिशन जो हमारा इंद्रधनुष चल रहा है। तो इंद्रधनुष मिशन के अंदर कौन कौन से टीके लगाए जाते हैं, ये आपका होमवर्क है, इसको मैं आपको कल वाली क्लास में या फिर कमेंट में ही बता दूंगा। फिलहाल आप रिसर्च करेंगे अपनी तरफ से और बताएंगे इंद्रधनुष मिशन की शुरुआत कब हुई थी और इसमें कौन कौन से टीके हम लगाते हैं। वैक्सीन का नेम है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, ठीक है। इसके अगर हम कारण की बात करेंगे तो सेल्स सर्विक्स के अंदर अनकंट्रोलेबल फॉर्म में ग्रोथ होती हैं, जैसे कि कैंसर आपका होता है, ये वही है एक तरह से सेल्स का बढ़ जाना बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो यहाँ पे आपका ये सर्वाइकल कैंसर हो जाता है, सर्विक्स के अंदर हो जाता है बॉडी के पार्ट में। मेनली कॉज की बात करोगे तो ये आपका स्प्रेड होता है सेक्सुअल कॉन्टैक्ट की वजह से, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला यहाँ पे है हिंदी में हमारे पास और question, which Indian celebrity was recently granted UAE's golden visa? Correct answer आपके पास है आनंद कुमार। आनंद कुमार के बारे में यहाँ पे देखते हैं, इनके बारे में हम सभी लोग जानते हैं, ये सुपर थर्टी के फाउंडर हैं। ऋतिक रोशन की मूवी आई थी, उनके थ्रू इनका लाइफ दिखाया गया था, ठीक है। मैथ एजुकेटर हैं पटना के, इनको गोल्डन वीज़ा दिया गया है यूएई के द्वारा। गोल्डन वीज़ा किस तरह की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, इसके अंदर long term residency visa offer किया जाता है इंडिविजुअल्स को जिन्होंने वेरियस फील्ड के अंदर सिग्निफिकेंट रोल कंट्रीब्यूशन अदा किए होते हैं, ठीक है। और इससे करके ये एलीट क्लास में आ गए हैं इंडियंस की, तो ध्यान रखेंगे। चीज़ें हैं हिंदी में। अगला question, which country has recently announced visa free travel for Indians? तो जैसा कि आप जानते हो ईरान ने हाल ही में घोषणा करी थी भारतीयों के लिए कि भारतीय बिना वीज़ा के ईरान घूमने आ सकते हैं, ठीक है। तो ईरान ने अनाउंस किया है visa free travel for Indians. कितने दिनों के लिए किया था? पंद्रह दिनों के लिए किया था, ये भी इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में आपका सी एस I R का एग्जाम जो हुआ है वहाँ पे इस ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो बहुत सारे क्वेश्चन हमारे करंट से आए हैं, आप लोग वहाँ से जाकर के प्रीवियस क्लास जो कंटिन्यू देख रहा है और किसी का सी एस आर का एग्जाम हुआ तो उसको इस बारे में अवेयरनेस होगी। वह ईरान के अलावा हमारे को अभी हाल ही में केन्या ने, मलेशिया ने, श्रीलंका ने, थाईलैंड ने और वियतनाम ने भी वीज़ा फ्री एंट्री के लिए परमिशन दी थी, ठीक है, और इन्होंने दे भी रखी है हाल ही में। रिवीजन में आपको करवा देता हूँ, मैंने इस न्यूज़ को आपका कवर कराया था। फ्रांस ने डिजिटल शेंगेन वीज़ा जारी करने की पहल शुरू कर दी है और यह वीज़ा जारी करने वाला यूरोपीय संघ का पहला देश बन गया है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए न्यायमूर्ति विजय बिश्नोई ने गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है, तो ये वन लाइनर न्यूज़ है, ध्यान रखिएगा, ओके।
ये हो गया हमारा। नेक्स्ट हमारे पास है, सरकार ने उपभोक्ताओं के लिए रियायती दरों पर भारत चावल की शुरुआत की है। देखिए ये ब्रांड का नेम है, भारत चावल की शुरुआत की है। ये जो चावल है आपको पाँच किलो के और दस किलो के पैक में मिलेंगे, उनतीस रुपये किलो के हिसाब से आपको चावल दिए जाएंगे, ध्यान रखिए। नेक्स्ट हमारे पास है PT Usha becomes the fifth eminent sports person जिन्होंने अचीव किया है, आपका रिसीव किया है ये अवार्ड। अवार्ड का नाम है आपके पास S J F I and D S J A life time achievement award, ठीक है। तो ये पांचवी महिला बन गई हैं जिन्हें ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट हमारे पास है उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने coffee table book Shri Jagannath ब्रह्मांड के भगवान का विमोचन किया है, तो फैक्ट को ध्यान रखिएगा। यहाँ पे हमारे पास कुछ रिसेंट जीआई टैग जो न्यूज़ में रहे हैं, थोड़े से अटपटे से नाम होते हैं, प्रोनाउंसिएट करने में दिक्कत होती है। जैसे अगर मैं कुछ आगे पीछे कर दूं और किसी को सही प्रोनाउंसिएशन पता हो तो प्लीज़ डोंट बी माइंड, ठीक है, तो उसको मैनेज कर लेना। वेस्ट बंगाल में आपके पास है गरड साड़ी, कोरियल साड़ी, कोलोनुनिया कोलोनुनिया राइस, सुंदरबन हनी और टेंगेल साड़ी। इसके अलावा बात करते हैं उड़ीसा की, तो Dhenkanal Magji, Dunguriya Kond embroidered shawl, Gajapati date palm, Koraput Kalajeera rice, Lanjia Saora painting, Mayurbhanj काई चटनी, नयागढ़ कांतिमुंडी ब्रिंजल, ठीक है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में आपके पास है रम्बम अनारदाना, गुजरात का आपके पास है कच्ची खारेक, एग्रीकल्चर से संबंधित है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो आदि के किर, हैंडमेड कारपेट्स और वांचो क्राफ्ट, ये सारे यहाँ के आ, कुछ जीआई टैग्स हैं जो न्यूज़ में रहे, इनको ध्यान रखिएगा। आज का आपके पास क्वेश्चन है होमवर्क के लिए, outstanding business women of the year का अवार्ड किसे सम्मानित किया गया है? ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था, इसका आंसर देंगे आप लोग कमेंट में। यहाँ होता है इस वीडियो का एंड, जल्दी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा और आप कमेंट करके मुझे प्लीज़ बताइए हम कहाँ पे इसको अमेंड कर सकते हैं और कितना अच्छा मैं इसको कर सकता हूँ। बाकी मंथली में हम कोशिश करेंगे हम अच्छा और करें। Okay, thank you.